Welcome to the DSC platform online. स्वागत है आप सभी नीट एस्पिरेंट्स का। फाइनली वो डेट आ गया है, फॉर्म्स विंडो ओपन है for your online registration for NEET 2024। ध्यान देने वाली बात है कि इस वीडियो के थ्रू हम आपको जो है कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन इंफॉर्मेशंस जो है आपके जानकारी में रखना चाहते हैं, राइट। तो सबसे पहले जो है, अ, डेट जो आपका ओपन हुआ है नाइन्थ फरवरी से लेकर नाइन मार्च जो है 2024 शाम के 5 बजे तक जो है आपके लिए ये window for the NEET online registrations जो है ओपन है आपके लिए। लेकिन जैसा कि मैंने कहा कि हम इस डिजिटल प्लेटफॉर्म के माध्यम से आपके ईज के लिए कि किसी भी प्रकार के आपकी जो जानकारी क्वेरीज है, फ्रीक्वेंटली आपके कुछ जो है क्वेरीज रहती है, उनको इसके वीडियो के थ्रू मैं जवाब देना चाहूंगा। आने वाले दिनों में आप हमसे जुड़े रहिए, इसी तरह की वीडियोस सक्सेसिवली आपको अलग-अलग हिस्सों में आते रहेंगे। चलिए सबसे पहले तो आज हम देखते हैं कि इस वीडियो के माध्यम से मैं ये बात रखना चाहता हूं कि रिस्पेक्टिव इस एग्जाम सीरीज में आपको जो है ध्यान देना है, कुछ इंस्ट्रक्शंस केयरफुली आपको जो है आपके दिमाग में बिल्कुल इसको ध्यान से अटेम्प्ट करना है, राइट। क्योंकि ये ऑनलाइन फिलिंग है तो जरा सी टेक्निकल ग्लिच या दूसरे किसी तरह के अपलोडिंग डाउनलोडिंग में अगर आपने ग्लिच कर दिया तो उससे आपका रजिस्ट्रेशन डिस्क्वालीफाई हो सकता है या क्वेश्चनेबल हो जाएगा। और इसीलिए सबसे पहला पॉइंट जो एनटीए ने मेंशन किया है, राइट, ब्रोशर में आप देख सकते हैं कि at any stage no correction facility is available once you have registered with any other false information और इंफॉर्मेशन विथ मिस्टेक, ऐसा आप मान सकते हैं। तो फिर इसके लिए आपको क्या बातें ध्यान रखनी पड़ेंगी कि फिलिंग द एप्लीकेशन फॉर्म के दौरान आपको एडिट और मॉडिफाई का ऑप्शन मिला होता है, तो स्टॉप या फिर कह सकते हैं सबमिट बटन जो है पुश करने से पहले उसको जो है आपको क्रॉस चेक करना होगा कि सभी सेक्शंस में आपने दी गई जानकारियां as per best of your knowledge put up किया है कि नहीं, राइट। नेक्स्ट बात यह आती है कि कुछ इंस्ट्रक्शन स्पेशली डॉक्यूमेंट्स, डॉक्यूमेंट्स में शुरुआत होती है आपके फोटोग्राफ, फोटोग्राफ का साइज मायने रखता है कि उन्होंने पोस्टकार्ड साइज या पासपोर्ट साइज, जो फोटोग्राफ्स आपने एक बार अपलोड किया है वही फोटोग्राफ एग्जाम वाले दिन जो है एडमिट कार्ड के साथ उस समय आपके पास रहना चाहिए, तभी आपको प्रॉपर एंट्री मिलेगी। और स्पेशली सिग्नेचर रिफ्लेक्स का आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि किस रिफ्लेक्स से आपने सिग्नेचर यूजुअली करते हैं उसी को ही अपलोड करिएगा, क्योंकि कहीं भी, भी किसी भी तरह के फॉन्ट या दूसरे तरह के ग्लिच सिग्नेचर करते दौरान अगर आ गया तो वो परमानेंटली अपलोड हो जाएगा, वही मानेंगे। और किसी समय आपने कुछ दूसरा सिग्नेचर गलती से जो है मॉड्यूलेट कर दिया तो दिक्कत आ सकती है, इसलिए इसको भी ध्यान रखना पड़ेगा। Specially left and height, right hands के थंब इंप्रेशंस मांगे गए हैं, किस फिंगर का थंब इंप्रेशन मांगा गया है, किस तरह से मांगा गया है, इस बात को आपको ध्यान रखना पड़ेगा। इसके अलावा सारे डॉक्यूमेंट्स की चेकलिस्ट तैयार करके प्रॉपर सीक्वेंस में उसको जो है आप उसकी इमेज पीडीएफ तैयार करके ही अपलोड करें। क्यों? क्योंकि जरा सा भी उसमें कोई तरह का अपलोडिंग में कुछ छूट गया या फिर आप नहीं कर पाए तो वो दिक्कत दे सकती है आपको, right. And at last mobile number और ईमेल आईडी की जब बात आती है तो डेफिनेटली वो जो आप सबमिट करते हैं तो उसको वेरीफाई करने के लिए ओटीपी जो एक्सचेंज होता है उसको फिलअप करते हुए बिल्कुल ध्यान रखिएगा, क्योंकि उससे अगर आपका रिस्पेक्टिव ग्लिच आ गया तो रिस्पेक्टिव रजिस्ट्रेशन डिस्क्वालीफाई हो सकता है, ध्यान रखिए। तो please understand this is all are very important points. ये चार बातें आपकी बहुत अहम हैं जब आप अपना रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिलअप करते हैं ऑनलाइन डिजिटल प्लेटफॉर्म के थ्रू, राइट। सो एक जानकार, एक गार्जियन के साथ सिस्टमैटिकली स्टडी करके ही आप इस कदम को उठाएं। And at last please, last but not the least, question paper का मीडियम आप केयरफुली क्या चेक करते हैं, यह भी एक बहुत बड़ा इशू है, ध्यान रखिएगा। डियर नीट एस्पिरेंट्स, आप सभी का भविष्य में स्वागत है और ये ऐसी जानकारियों के लिए आप हमारे साथ बने रहिए, स्टे ट्यून्ड। आपके सामने आने वाले दिनों में ऐसे और सक्सेसिव वीडियोस हम शेयर करेंगे जिससे कि अगले एक महीने में रिलेटेड इस फॉर्म फिलिंग से रिलेटेड किसी भी तरह की टेक्निकल ग्लिच का सामना आपको ना करना पड़ेगा। So I wish you all the best, bye bye.